नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का BRIGHT AGRO CLASSES के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। साथियों, आज अपन बात करने वाले हैं jet 2024 के एग्जाम से रिलेटेड। साथियों, आप सभी को पता है आंसर की आ चुकी है और स्टूडेंट्स को वेट है किसका, रिजल्ट का। रिजल्ट से पहले सभी स्टूडेंट्स ने अपने नंबर जोड़ लिए हैं कि मेरे इतने नंबर बन रहे हैं आंसर की के अकॉर्डिंग। तो साथियों, आज अपन बात करने वाले हैं कि कितने नंबर पे अपने को यूनिवर्सिटी मिल सकती है और इसके साथ ही कितने नंबर पर अपने को जो कॉलेजेज हैं वो मिल सकती है। तो साथियों, आज अपन सटीक चर्चा करेंगे यूनिवर्सिटी और कॉलेज दोनों की, क्योंकि आप सभी को पता है बहुत सारी वीडियोज आपको मिल जाएगी जिसमें कुछ में तो ओनली यूनिवर्सिटी के बारे में बताया गया है, कुछ में कॉलेज के बारे में बताया गया है। तो आज अपन बात करेंगे, कंप्लीट सटीक जानकारी की चर्चा करेंगे। इसके साथ ही कितने नंबर पर अपने को कॉलेज और यूनिवर्सिटी मिल सकती है। बहुत सारे स्टूडेंट्स मैसेज कर रहे हैं कि सर हम agriculture में, अ, जो प्राइवेट कॉलेज है इससे भी डिग्री कर सकते हैं क्या, और गवर्नमेंट से करें या इससे करें, हम दोबारा से तैयारी करें। तो सारे क्वेश्चंस का आपको क्या मिलने वाला है, जवाब मिलने वाला है। बस एंड तक आपको बने रहना है। इसके साथ ही मैं बता देता हूं साथियों, आपने तैयारी भी बहुत अच्छे से कर ली, आपके नंबर भी अच्छे बन रहे हैं, पर फिर भी आप वंचित हो सकते हो अच्छी कॉलेज लेने से। एक रीजन है सबसे बड़ा और सबसे बड़ी गलती होती है स्टूडेंट से काउंसलिंग के टाइम। किसके टाइम साथियों? काउंसलिंग के टाइम। क्योंकि काउंसलिंग के बारे में बहुत सारे स्टूडेंट्स को नहीं पता है कौन सी कॉलेज कहां भरनी होती है, इसके बाद में अपन इन कॉलेजेस को चेंज भी कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। ये सारी चीजें स्टूडेंट्स को अगर पता हो, क्योंकि वो ई मित्र पर जाते हैं, वो भी नहीं जानते इन कॉलेजों के बारे में, कॉलेजें भरनी होती है। तो इस चीज का थोड़ा सा आप ध्यान रखना, लगातार अपने BRIGHT AGRO CLASSES के, अ, प्लेटफॉर्म के साथ में बने रहना, आपको, अ, कंप्लीट गाइड किया जाएगा काउंसलिंग के दौरान भी। सबसे पहले अपन चर्चा करते हैं साथियों कट ऑफ की। किसकी चर्चा करते हैं? कट ऑफ की चर्चा करते हैं साथियों। सबसे पहले अपन देखेंगे यूनिवर्सिटीज की कट ऑफ के बारे में। किसके बारे में देखेंगे? यूनिवर्सिटीज की कट ऑफ के बारे में देखेंगे। सबसे पहले अपन देखते हैं एस के एन ए यू, जो एस के एन ए यू जो जोबनेर यूनिवर्सिटी है, इसकी कट ऑफ क्या रहने वाली है साथियों। पहले जनरल और ओबीसी की, जनरल और ओबीसी में कोई फर्क नहीं होता है, कभी 5 नंबर का फर्क आता है और कभी बराबर कट ऑफ जाती है, तो इसमें ज्यादा आपको फर्क नहीं मिलेगा। तो आपको ये जो एस के एन यूनिवर्सिटी है ये कितने पे मिलने वाली है साथियों? ये 305 या 285, दो सौ पिचासी और 305 नंबर के बीच में अगर किसी के नंबर बन रहे हैं, यहाँ पर दो सौ पिचानवे, दो सौ पिचानवे और 305 के बीच में अगर कोई नंबर बन रहे हैं, दो सौ पिचानवे से 305 के मध्य अगर किसी के नंबर है तो एस के एन यूनिवर्सिटी आराम से मिल सकती है, सेफ जोन में है ऐसे मान ले। इसके बाद में अपने आती है एमपीयूईटी उदयपुर यूनिवर्सिटी। कौन सी आती है साथियों? एमपीयूईटी उदयपुर यूनिवर्सिटी। इसकी कट ऑफ आपकी जानने वाली है साथियों 305 से लेकर 315 के बीच में जिसके भी नंबर है वो अपने आप को सेफ जोन में समझे कि एमपीयूईटी उदयपुर यूनिवर्सिटी आपको मिल जाएगी। इसके साथ में ही बात करें अपने जो बीकानेर वगैरह है, बीकानेर है S K R U Bikaner, S K R U Bikaner university की रहने वाली है साथियों, अपने इसके कट ऑफ रहने वाली है 290 से लेकर दो सौ पिचानवे के मध्य। इसके साथ ही जो बाकी अपनी कोटा और जोधपुर है इसकी लगभग रहने वाली है दो सौ पिचासी से दो सौ नब्बे के लगभग, और अपनी जो कोटा यूनिवर्सिटी है 280। मतलब अगर कोई स्टूडेंट 280 से लेकर 280 से अबोव है तो वो यूनिवर्सिटी में जा सकता है। वो स्टूडेंट कहाँ जा सकता है? यूनिवर्सिटी में जा सकता है, किसी ना किसी यूनिवर्सिटी में, क्योंकि आप सभी को पता है सीयूईटी का भी रिजल्ट अभी आना बाकी है। अब कुछ स्टूडेंट्स जो टॉप होंगे ना, वो टॉप स्टूडेंट्स में से कुछ स्टूडेंट्स तो कहाँ चले जाते हैं? सीयूईटी में चले जाते हैं। तो ये सीटें क्या हो जाती है? खाली हो जाती है। और ये जो आपकी जो काउंसलिंग होगी, काउंसलिंग में स्पॉट काउंसलिंग होती है जो एंड में, तो एंड तक आप अगर काउंसलिंग का सही ढंग से करवाओगे ना तो आपको आराम से यूनिवर्सिटी मिल सकती है 280 से अबोव नंबर वालों के। अब इसके बाद में आते हैं कॉलेज वाले, जो कि स्टूडेंट से कम नंबर रह जाते हैं उनके, तो उनके आता है साथियों 240 से लेकर 240 से लेकर 270 के मध्य तक नंबर है, 240 से लेकर 270 के मध्य तक नंबर है, तो वो स्टूडेंट जा सकता है टॉप एग्रीकल्चर कॉलेज में। टॉप एग्रीकल्चर कौन सी? जैसे अपने फतेहपुर सीकर है, लालसोट दौसा है, एक अपने भीलवाड़ा में कॉलेज है, मतलब जिनमें सारी फैसिलिटी अवेलेबल है, सही, सारी फैसिलिटी, कॉलेज कैंपस वगैरह, हॉस्टल वगैरह सब कुछ अवेलेबल है। यूनिवर्सिटी के लगभग यूनिवर्सिटी जितनी वहां पर पढ़ाई होती है तो वो मिल जाती है साथियों कितने में? 240 से 270 के बीच में, सही। अब इसके बाद में कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं कि सर हमारे को तो कॉलेज चाहिए और हमारे कम नंबर है, तो जो स्टूडेंट्स, ये कोई ऐसे नहीं है कि तुक्का है, ये 150 नंबर भी अगर किसी स्टूडेंट के आ रहे हैं, 150 से 250 नंबर अगर किसी स्टूडेंट के आ रहे हैं ना, वो भी गवर्नमेंट कॉलेज में जा सकता है अगर एंड तक काउंसलिंग करवाता है, स्पॉट काउंसलिंग तक। तो 150 से 250 वाले स्टूडेंट्स भी किस में जा सकते हैं? गवर्नमेंट कॉलेज में जा सकते हैं। गवर्नमेंट कॉलेज कौन सी? जो कि पिछले 3-4 साल में लगभग 51 कॉलेज खुली है, वो भी कैसी गवर्नमेंट, उनमें आराम से एडमिशन ले सकते हो। कि सर हमारे को उनमें लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, प्राइवेट के बजाय तो आप वहां से ले लेना। प्राइवेट कॉलेज के बजाय तो आपको कहां पर एडमिशन लेना है, उन गवर्नमेंट कॉलेज में लेना है। कि सर वहां पर फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है, ऐसे बोलते हैं हमारे बहुत सारे टीचर्स। तो मैं यही बोलना चाहूंगा कि जो आपके गवर्नमेंट कॉलेजेज है ना, उनकी डिग्री वो कॉलेज नहीं देगी, यूनिवर्सिटी देगी। जैसे एसकेएन यूनिवर्सिटी के अंडर कोई कॉलेज है तो एसकेएन यूनिवर्सिटी की डिग्री आएगी, इन यूनिवर्सिटीज की डिग्री आएगी और डिग्री सभी के पास में सेम रहेगी, पढ़ना स्वयं को पड़ेगा। एसकेएन यूनिवर्सिटी वाले हैं वो भी स्वयं पढ़ेंगे, इसके अलावा एमपीयूटी उदयपुर वाले हैं वो भी स्वयं पढ़ेंगे। बस ये है कि एक को तो बना बनाया गाइडेंस मिल जाता है, मतलब गाइडेंस देने वाले टीचर्स वगैरह रहते हैं। एक है जिसको ऑनलाइन के माध्यम से अपने सीनियर्स वगैरह से उसको गाइडेंस लेना होता है, तो गाइडेंस की कमी नहीं है, गाइडेंस की कोई कमी नहीं है। ऑनलाइन भी आप पढ़ सकते हो, सारी सब्जेक्ट्स जो कॉलेज में चलती है उनको ऑनलाइन भी आप पढ़ सकते हो। और जो स्टूडेंट्स ऑफलाइन पढ़ते हैं ना यूनिवर्सिटी में, वो भी कहाँ से पढ़ते हैं, ऑनलाइन पढ़ते हैं। और अगर देखें ना, जैसे अगर बात करें पिछली कॉलेजों की बात करें जहां पर फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है, उनियारा टोंक, उनियारा टोंक एक कॉलेज है जिसमें कोई फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है टीचर्स वगैरह की, और इसी रिजल्ट में जो पिछले ईयर का रिजल्ट है उसमें 8.0 कितनी ओजीपी थी, 8.0 ओजीपी, जो कि यूनिवर्सिटी में बहुत कम के होती है। टॉप 10 में मान लो ये ओजीपी कितने में है, टॉप 10 में मान लो, तो ये कितनी है 8 ओजीपी, जो कि जहां पर फैसिलिटी अवेलेबल ही नहीं थी। उन्होंने क्या किया, उन्होंने ऑनलाइन कहीं से स्टडी करके और अपना स्कोर किया। आप भी कर सकते हो। एक साल खराब करने के बजाय, स्टूडेंट्स क्या बोलते हैं, सर इन कॉलेज में लेने के बजाय, हमारे को टीचर्स वगैरह बोलते हैं हमारे कोचिंग वाले कि सर इन कॉलेज को लेने के बजाय तो आप एक साल तैयारी कर लो और बढ़िया यूनिवर्सिटी में आप एडमिशन लो। पर साथियों आपने देखा होगा वहां पर तो हजारों स्टूडेंट होते हैं, कोचिंग करने वाले हजारों स्टूडेंट होते हैं, क्या उन हजारों स्टूडेंट्स को वो यूनिवर्सिटी में भेज देते हैं क्या? नहीं भेजते हैं। अगर आपको अच्छी डिग्री लेनी है, हाँ आपका कर्तव्य ये होना चाहिए, आपका ड्रीम ये होना चाहिए कि अब ये कॉलेज हमारी गवर्नमेंट है ना, जहां पर फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है, मेरे को एमएससी में ऐसी कॉलेज में एडमिशन लेना है कि जहां पर ऑल फैसिलिटी अवेलेबल हो। पीएचडी में बहुत अच्छी कॉलेज में मेरे को क्या लेना है, एडमिशन लेना है, तो फर्स्ट ईयर से ही आप लग जाना इस चीज में। तो साल खराब करने के बजाय आप किसी भी गवर्नमेंट कॉलेज में क्या ले लेना साथियों, एडमिशन ले लेना और वहां पर अच्छे तरीके से आप पढ़ सकते हो, सारा गाइडेंस आपको मिल जाएगा। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना। और ऐसे ही स्टूडेंट आपके पास में जिनको इस चीज से लेकर वो भ्रमित हो रहे हैं कि मैं गवर्नमेंट में लूँ या नहीं लूँ, मैं प्राइवेट से करूँ, तो उन स्टूडेंट्स को ये वीडियो जरूर शेयर करना। और कोई भी डाउट हो आपका तो ये कॉन्टैक्ट नंबर है, इन पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो eight six nine zero five nine six six three eight, इन नंबरों पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो eight six nine zero five nine six six three eight, इन नंबरों पर कॉन्टैक्ट कॉल या मैसेज आप कर सकते हो और जो भी आपके मन में डाउट है वो पूछ सकते हो। अब अपन मिलेंगे ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत साथियों।